हर हर महादेव, जय शिव शंकर भोले का जयकारा लगाते हुए सावन स्पेशल की इस रिपोर्ट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ लक्ष्मी पांचाल और जैसा कि हम Khabar 24 News जो कि लगातार आपको सावन स्पेशल में भगवान शिव की अलग अलग गाथाएं बता, बता रहे हैं, उनके रुद्र अवतारों के बारे में बता रहे हैं, उसी को लेकर के आज की कड़ी में हम आपको सावन सोमवार, जिसका व्रत आप सभी रखते होंगे भोलेनाथ जी को मनाने के लिए, आखिर उस व्रत के पीछे गाथा क्या है, क्या कथा है, किस प्रकार से व्रत रखना लोगों ने शुरू किया और उससे क्या-क्या पुण्य मिलता है, आज की इस स्पेशल रिपोर्ट में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि आखिर कैसे सावन सोमवार की व्रत कथा क्या रही है और किस प्रकार से इसका नियमों का पालन करते हैं, क्या वो इतिहास रहा है जिससे इस व्रत की शुरुआत हुई। एक साहूकार था जो भगवान शिव का अनन्य भक्त था। उसके पास धन धान्य किसी भी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी और वह इसी कामना को लेकर रोज शिव जी के मंदिर में जाकर दीपक जलाता था। उसके इस भक्ति भाव को देखकर एक दिन माता पार्वती ने शिव जी से कहा कि प्रभु, यह साहूकार आपका अनन्य भक्त है, इसको किसी बात का कष्ट है तो आपको इसे उसे अवश्य दूर करना चाहिए। शिव जी बोले कि हे पार्वती, एक साहूकार के पास इस साहूकार के पास पुत्र नहीं है और इसी बात से यह दुखी रहता है। माता पार्वती कहती हैं, हे ईश्वर, कृपा करके इसे पुत्र का वरदान दे। तब भोलेनाथ ने कहा कि हे पार्वती, साहूकार के भाग्य में पुत्र का योग नहीं है, ऐसे में अगर इसे पुत्र प्राप्ति का वरदान मिल भी गया, वह केवल बारह वर्ष की आयु तक ही जीवित रहेगा। यह सुनने के बाद भी माता पार्वती ने कहा, हे प्रभु, आपको इस साहूकार को पुत्र का वर देना ही होगा, अन्यथा भक्त क्यों आपकी सेवा पूजा करेंगे। माता के बार बार कहने से भोलेनाथ ने साहूकार को पुत्र का वरदान दे दिया, लेकिन यह भी कहा कि वह केवल बारह वर्ष तक ही जीवित रहेगा। साहूकार यह सारी बातें सुन रहा था, इसीलिए उसे न तो खुशी हुई और न ही दुख। वह पहले ही की तरह भोलेनाथ जी की पूजा अर्चना करता रहा। उधर सेठानी गर्भवती हुई और नौवें महीने उसे सुंदर से बालक की प्राप्ति हुई। परिवार में खूब हर्षोल्लास मनाया गया, लेकिन साहूकार पहले ही पहले की तरह ही रहा और उसने बालक की बारह वर्ष की आयु का जिक्र किसी से भी नहीं किया। जब बालक ग्यारह वर्ष की आयु का हो गया तो एक दिन साहूकार की सेठानी ने बालक के विवाह के लिए कहा। तो साहूकार ने कहा कि वह अभी बालक को पढ़ने के लिए काशी जी भेजेंगे। इसके बाद उसने बालक को मामा के यहाँ पर भेज दिया काशी पढ़ने के लिए। रास्ते में जिस भी स्थान पर रुकना, वहां यज्ञ करते हुए ब्राह्मणों को भोजन कराते हुए आगे बढ़ाना, यह उसने बात कही।
उन्होंने भी इसी तरह करते हुए जा रहे थे कि रास्ते में एक राजकुमारी का विवाह था, जिससे उसका विवाह होना था। वह एक आंख से काना था, जो उसके पिता ने जब अति सुंदर साहूकार के बेटे को देखा तो उनके मन में आया कि क्यों ना इसे ही घोड़े पर बिठाकर शादी के सारे कार्य संपन्न करा लिए जाएं। तो उन्होंने मामा से बात की और कहा कि इसके बदले में वह अथाह धन देंगे, और वह राजी भी हो गया। साहूकार का बेटा जो कि विवाह की वेदी पर बैठा और जब विवाह कार्य संपन्न हो गए और तो जाने से पहले उसने राजकुमारी की चुंदरी के पल्ले पर लिखा कि तेरा विवाह तो मेरे साथ हुआ है, लेकिन जिस राजकुमार के साथ भेजेंगे वह तो एक आंख से काना है। इसके बाद वह अपने मामा के साथ काशी के लिए चला गया। उधर जब राजकुमार ने अपनी चुनरी पर यह राजकुमारी ने यह जब चुनरी पर लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया। तो राजा ने भी अपनी पुत्री को बारात के साथ विदा नहीं किया। बारात वापस लौट गई। उधर मामा और भांजे काशी जी पहुंच गए थे। एक दिन जब मामा ने यज्ञ रच रखा था और भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजे के प्राण निकल चुके थे। वह बहुत परेशान हुए, लेकिन सोचा कि अभी रोना पीटना मचाया तो ब्राह्मण चले जाएंगे और यज्ञ का कार्य अधूरा रह जाएगा। जब यज्ञ संपन्न हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू किया। उसी समय शिव और पार्वती उधर से जा रहे थे। तो माता पार्वती ने शिव जी से पूछा, प्रभु ये कौन रहा, रो रहा है? तभी उन्हें पता चलता कि यह तो भोलेनाथ के आशीर्वाद से जन्मा साहूकार का पुत्र है। तब माता पार्वती कहती हैं कि हे स्वामी, इसे जीवित कर दें, अन्यथा रोते रोते इसके माता पिता के तो प्राण निकल जाएंगे। तब भोलेनाथ ने कहा कि पार्वती, इसकी आयु इतनी ही थी, सो वह भोग चुका है। लेकिन मां के बार बार आग्रह करने पर भोलेनाथ ने उसे जीवित कर दिया। लड़का ओम नमः शिवाय करते हुए जी उठा और मामा भांजे दोनों ने ईश्वर को धन्यवाद दिया और अपनी नगरी की ओर लौट गए। रास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उसे पहचान लिया। तब राजा ने राजकुमारी को साहूकार के बेटे के साथ बहुत सारे धन धान्य के साथ विदा कर दिया। उधर साहूकार और उसकी पत्नी छत पर बैठे थे। उन्होंने यह प्रण कर रखा था कि यदि उनका पुत्र सकुशल न लौटा तो वह छत से कूदकर अपने प्राण त्याग देंगे। तभी लड़के के मामा ने आकर साहूकार के बेटे और बहू के आने का समाचार सुनाया, लेकिन वे नहीं माने। तो मामा ने शपथ पूर्वक कहा, तब दोनों को विश्वास हो गया और दोनों ने अपने बे, बेटे बहू का स्वागत किया। उसी रात साहूकार को स्वप्न ने शिव जी ने दर्शन दिए सपने में और कहा कि तुम्हारे पूजन से मैं प्रसन्न हुआ। इसी प्रकार जो भी व्यक्ति इस कथा को पढ़ेगा और सुनेगा उसके समस्त दुख दूर हो जाएंगे और मनोवांछित सभी कामनाओं की पूर्ति होती है।
इस प्रकार से जो भी सोमवार के व्रत के दौरान इस कथा को सुनता है तो मान्यताओं के अनुसार जैसा कि शिवजी ने वरदान दिया, सभी की मनोकामनाएं पूरी होती हैं जो भी इस कथा को सुनता है। अगर आप भी अपनी मनोकामनाएं पूरी करना चाहते हैं तो लोक मान्यताओं के अनुसार जो वरदान भोलेनाथ जी ने दिया है कि जो भी इस कथा को पढ़ेगा, सुनेगा, उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। तो आप भी इस अवसर का फायदा उठा सकते हैं और भोलेनाथ जी को प्रसन्न कर सकते हैं। खैर, हमारी आज की सावन स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल के लिए इतना ही।